नमस्कार में बेनजिर हाश्मी और देश रोजाना के डिजिटल प्रेटफॉर्म पर स्वागत है आपका और खबरों में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की खास सुर्खियों के साथ फिर बात करेंगे हर्याना की खास खबरों की देश में एंटी पेपर लीग कानुन आधी राज से हुआ लागू नोटिफेकेशन हुई जारी पेपर लीग हुआ तो दस साल की जेल के साथ भरना होगा एक करोड रुपे तक का जुर्माना आंध्र के पूर्व सीएम के पार्टी ओफिस पे चला बुल्डोजर एक दिन पहले घर पर की गई थी तोड़ फोड जगन मोहन बोले चंदरबाबू का वरताप ताना शाह जैसा तमिल्नाडू में शराप कांड में मरने वालों का आखड़ा बढ़कर हुआ तेरपपन इन में तीन महिलाए और एक ट्रांसजेंडर भी शामिल अलग-अलग अस्पतालों में करीब 135 लोग किये गए भरती बिहार के सिवान में गंदक नहर पर बना ब्रिज गिरा पिलर के धसने से ढह गया 30 फिट लंबा पुल वही 5 दिन पहले अररिया में तूटा था ब्रिज रामलला के प्रान प्रटिष्ठा करने वाले लक्ष्मी कान दिक्षित का हुआ निधन वारानासी में चल रहा था इलाज मडिक कान का घाट पर दहा हुआ संसकार नीट पेपर लिक मामले में हुआ बड़ा एक्षन प्रिंट आउट निकानने वाला और ओपी पिंटू जारखंड के देवघर से किया गया गिरपतार बात करे सोने चान्दी के भाव की तो सोना 870 उपे गिरकर 72,380 उपर पर आया तो चान्दी भी 2000 उपे की गिरावट के साथ 1 किलो चान्दी 92,000 उपे किलो पर रही तो ये थी दिन बर की कुछ ताजा सुर्खिया बात करते हैं हर्याड़ा की खास ख़बरों की विधान सभाचोन आप से पहले हर्याडा सरकार ने लोगों को राहत देना शुरू कर दी है दरासल राज्य सरकार ने हर्याडा नगरपाली का छेतर से बाहर चार शहरों में बसी 91 अवेद कलोनियों को नियमित करने की मन्जूरी दे दी है मता दे कि इन में पलवल में 44 पंश्कूला में 21 पानीपत में 14 और महेंदरगड में 12 कलोनियों को नियमित किया गया है ये सभी कलोनिया टाउन एंड कंट्री प्लानिंग भिवाग के छेतर में बसी हुई थी इन कलोनियों के वैद होने से लोगों को बिजली पानी और सडक समित अन्य सुईधाय भी मिलेंगी और करीब 2 लाख लोगों को फायदा होगा वहीं कलोनियों में सिद प्लोटो की रजिस्ट्रिया हो सेकेंगी और अपनी प्रॉपर्टी बेचने का अधिकार भी मिल जाएगा और भीतर विकास कारों की देखरेक हर्याड़ा शहरी विकास प्रादी करन की ओर से की जाएगी। पंचकुला के वरवाला, रायपुर पूरानी, कालका और पानीपत के इस राना, समालखा और पानीपत की कलोनिया भी शामिल है। के साथ धोका है। दरसल भुपेंदर जिंग हुड़ा सोनिपत में धन्यवादी कारेकरता सम्मेलन को संबोधित करने पोचे थे। पूर्वु मुखे मंत्री भुपेंदर जिंग हुड़ा ने कहा कि हर्याणा विधानसवा चुनाव में कॉंग्रेस का किसी दल से गठबंदन नहीं होगा। पार्टी अकेले दम पर चुनाव लड़ेगी। पर देश को करजे में डुबोने का काम किया जा रहा है। अगली खबर हर्याणा के गुरुगराम जिले से है जहां दोलताबाद ओदियोगिक छेतर में संचालित एक फैक्टरी में सुभा तेज बलास्ट हुआ जिसमें दो वैक्ति की मोत हो गई तो वहीं इस घटना में के घायल हुए। आपको बता दे कि फायरबॉल बनाने की फैक्टरी में धमा का हुआ था वही कई शरमीकों के अभी भी मल्वे में दबे होने की बात कही जा रही है जिसको निकालने का इंडे आरेफ की टीम के दुआरा रेस्क्यू किया जा रहा है। भाश्पा नेता कुल्दी विष्णोई पिछले चार दिन से दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं। आपको ये भी बता देगी कुल्दी विष्णोई ने पतनी रेणू का विष्णोई के साथ 17 जून को केंद्री ग्रह मंत्री अमिश शाह से मुलाकात भी की थी। इस जोरान एक्स पर पोटो शेर करते हुए लिखा था कि अमिश शाह से मुलाकात कर विष्णोई चोनाव समित के विष्णोई पर विस्त्रित चर्चा हुई है। इसके बाद उन्होंने केंद्री मंत्री वे हर्याणा के चुनाप्रभारी धर्मेंदर परधान, हर्याणा के सहप्रभारी विपलप कुमार देव और शुकरवार को केंद्री मंत्री वे हर्याणा के पूर्वसियम मनोहलाल खटर से मुलाकात की। इन मुलाकातों के बाद माना जा रहा है कि कुल्दीप भी राजसभा के लिए दावेदारी कर रहे है मुई विदान सभा जुना भी नस्दीक ही है हरियाना लोकसभा से कॉंग्रेस सांसत जे परकाश ने भाजपा की और से किरन चोधरी को बंसी लाल की वारिस बताया जाने पर शुकरवार को विवादित बयान दिया है दरसल उन्होंने कहा कि हमारा देश पुरुष शलाता है जब उनके बेटे चोधरी रणवीर सिंग जी और पोता अनिरुद चोधरी है तो बंसी लाल की विरासत रणवीर महंदर और फिर उनके बेटे की है आपको बता दें कि जेपी ने महिलाओ को लेकर ये विवादित बयान उचाना के एक धरमशाला में आयोजित धन्यवाद कारेकरव में कारेकरताओ को सम्बोधित करते हुए दिया है साथ ही जेपी ने कहा कि जिन नेताओं ने विश्वाश घात किया है यदि में पहले ही पार्टी छोड़ कर चले जाते तो कॉंग्रेस ज्यादा सीटों से जीत सकती थी कॉंग्रेस में रहते हुए कुछ लोगों ने उसको हराने की कोशिश की है लेकिन जनता के समर्थन के कारण बे सपन नहीं हो सके दरसल उन्होंने किसी का नाम लिए भी न कहा कि कुछ लोग भाशपा छोड़कर कॉंग्रेस में आये हैं और रात में भाशपा का जनता उठाए मिलते हैं उन्होंने ये भी कहा कि नीट से लेका ग्रूप डी की परिक्षाव में ही गड़बड़ी नहीं है बलकि भाशपा में पूरी तरह से ही गड़बड़ी है जे परकाश ने लोगों से कहा कि किसी बिचोलिय की जरूरत नहीं है थाम हमारे हो मैं थारा हूँ इसलिए कोई भी पात हो तो मुझसे सीधी बात कर सकते हैं तो ये थी दिन पर की कुछ ताजा सुर्खियों के साथ हर्याड़ा की खास खबरे कल फिल होगी मुलाकात ऐसी ही कुछ ताजा खबरों के साथ तब तक इलिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए देश रोजाना नमस्कार